नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। तमिलनाडु में भ्रष्टाचार मामले में जांच न करने देने पर 15 ईडी अफसरों पर केस। मध्य प्रदेश में डॉक्टर यादव का मंत्रिमंडल, हर तीसरा ओबीसी। कश्मीर के पूंछ राजौरी में नेटबंदी, आर्मी चीफ बोले सेना पेशेवर तरीके से काम करे। ग्रामीणों की मौत पर ब्रिगेडियर को हटाया, तीन पर कार्रवाई। केरल में ईसाई वोटरों को रिझाने के लिए 31 तक भाजपा की स्नेह यात्रा। कर्नाटक में मंत्री बोले लोन माफ कराने के लिए किसान चाहते हैं सूखा पड़े। चीन पर मेहरबान श्रीलंका, 15 साल का पोर्ट टैक्स माफ। अमेरिका की तरफ बढ़ रहा सबसे बड़ा जत्था, इसमें 6000 शरणार्थी। आतंकी हाफिज सईद की पार्टी लड़ेगी चुनाव, बेटा तलहा लाहौर से मैदान में। राष्ट्रपति ने नए आपराधिक कानूनों को मंजूरी दी, अंग्रेजों के जमाने के कानून खत्म। होलकर में 14 जनवरी को होने वाले भारत अफगानिस्तान टी ट्वेंटी मैच के विद्यार्थी छूट के टिकट कल से बिकेंगे। अरब सागर में तीन गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर तैनात। ग्वालियर में तानसेन समारोह, बारह सौ बयासी वादकों ने तबला बजाकर बनाया वर्ल्ड रिकॉर्ड। मध्य प्रदेश समेत छह राज्यों में कोहरा, दिल्ली में 333 उड़ानें लेट। मुंबई में मांझे से गला कटा, कांस्टेबल की जान गई। सच रही रामनगरी, 16 जनवरी को यजमान के सरयू स्नान से शुरू होगा अनुष्ठान, 17 को नगर भ्रमण। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।